आज पंजाब के मुख्य मंत्री सर्दार भगवंत मान जी ने अपने हेल्थ मिनिस्टर को बर्खास्त कर दिया उसके खिलाफ केस दर्ज करके उने गिरफतार किया जा रहा है किसी को इस ब्रश्टाचार का पता नहीं था ना मीडिया को पता था ना विपक्ष को पता था किसी को नहीं पता था मान साब चाहते तो मंत्री से सेटिंग करके अपने लिए एक हिस्सा मांग सकते थे अब तक तो ऐसे ही होता था मान साब चाहते मामले को दबा सकते थे उन्होंने ऐसा नहीं किया उन्होंने खुद बखुद अपने मंत्री के खिलाफ एक्षन लिया भगवंत हमें आपके उपर गर्व है पूरे पंजाब को आपके उपर गर्व है पूरे देश को आपके उपर गर्व है 2015 में जब दिल्ली में हमारी सरकार बनी थी, तब मैंने भी अपने फूर्ड मिनिस्टर के खिलाफ ऐसी एक्शन लिया था, उसके भ्रिष्टाचार के सबूत मेरे पास आये थे, तब भी किसी को नहीं पता था, मैंने खुद बखुद उसके खिलाफ एक्शन लिया था, आम अदमी पार्टी कट्टर इमानदार पार्टी है, कट्टर इमानदार मतलब अगर हमारा अपना भी कोई चोरी करेगा, उसे छोड़ेंगे नि, उसे बक्षेंगे नि, अभी तक देखा गया कि सारी पार्टियों में आपस में सेटिंग होती थी, अपनों को पकड़ना तो दूर ये एक दूसरे के नेताओं के खिलाफ भी एक्षिन नहीं करते थे, पहली बार ऐसा हो रहा है कि कोई पार्टी अपने खुद के लोगों के ब्रश्टाचार के खिलाफ भी एक्षिन ले रही है, मान साब के इस डिसीशन से लोग बहुत खुश हैं, बहुत बहुत सकती है क्या, कई लोगों की आखों में खुशी के आंसू है, और विपक्ष को समझ नहीं आ रहा कि क्या कहे, कैसे इसका विरूद करे, तो विपक्ष कहा रहा है, देखो देखो सरकार बनने के दो महिने में इनके लोगों ने भ्रश्टाचार करना शुरू कर दिया, ये सार दुनिया के दुनिया के इतिहास में ये पहली बार, पहली सरकार है, जो पता लगते ही सकस्त अक्षन लेती है, चाहिे गुना करने वाला अपना Around क्यों नाओ, करफशन देश के साथ गद्डारी है कुछ भी बरदाश्ट कर लेंगे लेकिन भारत माता के साथ गद्डारी नहीं करेंगे, गर्दन कट जाएगी, लेकिन देश के साथ गद्डारी कबूल नहीं है, ना गद्दारी करेंगे ना किसी को करने देंगे बच्चपन से घर में माबाप ने इमानदारी के संसकार दिये है यह जो हमने किया है यह करने के लिए बहुत-बहुत हिम्मत चाहिए और यह हिम्मत हमें भगवान से मिलती है उपर वाले से मिलती है आज पूरे देश में सिर्फ और सिफ एक ही पार्टी आप जो कट्टर इमानदार सरकार दे सकती है, कुछ लोग कहते हैं कि पार्टी और सरकार चलाने के लिए देखो जी थोड़ी तो करॉप्शन करने पढ़ती है, थोड़ी तो गड़बड करने पड़ती है, आम आदमी पार्टी ने थावित कर दिया कि पार्टी और सरकार बिना फ्रष्टाचार के इमानदारी से भी चल सकती है, भारतिय राजनीती बहुत खराब हो गई है, बहुत बहुत दूशित हो गई है, भारतिय राजनीती में आम आदमी पार्टी एक नई शुर शुरुआत एक सुनेरा भारत बनाने की शुरुआत भारत माता की जय जय हिंद